गेहूं makka ki kheti करने वाले किसानों को फसल का सही कीमत न मिलने के बाद किसान अब बड़े पैमाने पर सब्जी की खेती कर प्रतिवर्ष लाखों रुपए कमा रहे हैं। बताते चले कि समस्तीपुर जिला के हलई ओपी क्षेत्र के चकजलाल गांव के रहने वाले किसान पिछले 30 वर्षों से लगातार सब्जी की खेती करते आ रहे हैं। वर्तमान समय में किस उन्होंने दो एकड़ खेतों में बैगन एवं parwal की खेती कर रहे हैं और प्रतिवर्ष छः लाख से अधिक रुपए का मुनाफा कमा लेते हैं। किसान बताते हैं कि पूर्व में गेहूं makka ki kheti किया करते थे, लेकिन उक्त तैयार फसल का कीमत सही से नहीं मिल पाता था और फसल तैयार होने में छः महीने तक इंतजार भी करना पड़ता था। इसी वजह से उक्त खेती छोड़ वर्तमान में सब्जी की खेती कर रहा हूँ। सब्जी की खेती नगद आमदनी वाली खेती माना जाता है। उन्होंने यह भी कह दिया कि सब्जी की खेती किसान का एटीएम मान लीजिए, कभी भी पैसा की जरूरत पड़ता है तो खेत में तैयार फसल को मार्केट में जाकर बिक्री कर देते हैं और वहां से नगद पैसा लेकर चले आते हैं। इसीलिए सब्जी की खेती को किसान का एटीएम माना जा सकता है। चकजलाल गांव के रहने वाले किसान शिवनाथ राय बताते हैं कि हमें वर्तमान में जंगली जानवरों से ज़्यादा परेशानी बढ़ गई है। अगर सरकार हमारी इस समस्या को दूर कर देती है तो दो एकड़ खेतों से प्रतिवर्ष छः लाख से अधिक रुपए का मुनाफा आसानी से हो जाएगा। अभी भी छः लाख तक इनकम प्रतिवर्ष कर लेते हैं।
चीज़ का खेती पर आश्रित है?
बैगन करते हैं और parwal.
बैगन और parwal करते हैं। अच्छा, कब से इस इस ढंग की खेती पर मतलब आप झुकाव करने लगे हैं?
लगभग तीस साल से।
तीस साल से सब्जी की खेती ही कर रहे हैं।
सब्जी के खेती पर ही आश्रित हैं।
आ, क्यों नहीं करते हैं आसपास के किसान makka ये सब ये सब आलू makka करते हैं।
makka और गेहूँ makka और गेहूँ जो है से छः महीना पर उसका फसल है।
हम्म।
ये जो है से अभी चाहेंगे तो पच्चीस पचास किलो मंडी ले जाएँगे तो पंद्रह रुपया सोलह रुपया किलो बिकेगा तो घरेलू खर्च निकल सकता है। और makka और गेहूँ बैसाख में होगा वो दस रुपया कहाँ से आएगा?
हाँ। हम्म हम्म। आ, बैगन के जो कर रहे हैं खेती और कितना उत्पादन कर लेते हैं तीन चार दिन पर?
तीन चार दिन पर लगभग पाँच क्विंटल छः क्विंटल कर लेते हैं।
इतना कर लेते हैं। अच्छा रहा तो क्या है मतलब इसमें इनकम क्या हो सकता है सालाना?
सालाना अच्छा रहा तो कम से parwal
बैगन और क्या कहें, दोनों मिला के सालाना का क्या इनकम हो सकता है अच्छा रहा तो?
अच्छा रहा तो पाँच छः लाख रुपया हो जाएगा।
क्या हो सकता है? हो जाएगा। आ, शुरुआती में बताए थे कि क्या रेट से बेचे थे?
हाँ चौबीस सौ पच्चीस सौ रुपया क्विंटल बिकता था तो उस टाइम में ठीक स्थिति था उस समय अच्छा खासा कमाए थे।
हम्म, नाम है?
शिवनाथ राय चक जलाल।
कहाँ के रहने वाले हैं?